हेलो बच्चों let's read the question question है हमारा what type of placentation is seen in sweet pea किस टाइप की प्लेसेंटेशन हमें देखने को मिलती है sweet pea में? सो, यहाँ पे जो हमारा की कॉन्सेप्ट है वो है अबाउट प्लेसेंटेशन सो, हमें इस प्लेसेंटेशन के बारे में पता होना चाहिए ताकि हम sweet pea की प्लेसेंटेशन के बारे में पता कर पाए। sweet pea जो होता है या अगर हम placentation की बात करें तो placentation का सिंपल मीनिंग है arrangement of arrangement of o arrangement of ovules inside the ovary कि जो ओव्यूल्स होते हैं ना वो ओवरी के अंदर कैसे अरेंज होते हैं इसको हम लोग placentation कहते हैं। अब अगर हम बात करें प्लेसेंटा की सो प्लेसेंटा का काम होता है कनेक्शन का। कनेक्शन का किस कि, किसके कनेक्शन का? कनेक्शन का काम होता है ओव्यूल को कनेक्ट करने का विद दी ओवरी वॉल। अब वो अलग अलग तरीके से कर सकता है। अच्छा अब अगर हम बात करते हैं sweet pea की सो sweet pea की तरह एक और पी होता है जिसको हम लोग रेगुलरली देखते हैं that is called garden pea. और वो गार्डन पी कैसे दिखती है? कुछ ऐसे। हमारे घर में जो गार्डन पी आती है कुछ ऐसे दिखती है और वहाँ पे हमें कुछ ऐसे ऐसे उसके अंदर हमें स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं राइट और हम लोग जब घर पे जब हम लोग स्वीट गार्डन पी को कुक करते हैं तो क्या करते हैं? ये पीलिंग है ऊपर वाली और इस पीलिंग को उतार के हम इन पॉट्स को बाहर निकाल लेते हैं राइट इन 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 जो छोटे छोटे जो हमारे पास ये जो है सीड के जो मटर है उनको हम बाहर निकाल लेते हैं और बाकी कवरिंग को हम फेंक देते हैं। अच्छा उस टाइम हम क्या नोटिस करते हैं कि जो मटर है ना वो एक कोने से वॉल से अटैच्ड होती है राइट एक कोने से। सो, अभी हमने कौन कौन सी टर्म यूज की कि जो मटर का छिलका होता है so that is actually the ovary wall. So वो तो हो गई हमारी ओवरी वॉल जिसे हम लोग उतार देते हैं एंड अंदर जो है हमारे मटर के दाने दैट इज दी ओव्यूल। अब जो है ओव्यूल्स का जो अटैचमेंट होता है वो कहाँ से होता है? वो होता है साइड से, नियर दी मार्जिन। सो जो placentation हमें देखने को मिल रही है इधर पे वो है मार्जिनल placentation. मार्जिनल placentation इसलिए है क्योंकि प्लेसेंटा का काम क्या है? अटैचमेंट का, ओव्यूल्स का उसकी वॉल के साथ। और ओ, ये कनेक्शन जो है वो कहाँ से प्रोवाइडेड है? वो मार्जिन से प्रोवाइडेड है। इसीलिए sweet pea में जो placentation हमें दिखाई देती है वो होती है option A marginal placentation. Hope you have understood it well students. Best of luck.